Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज की क्लास में आप सीखेंगे baby frock बनाना। जैसे baby frock का मैंने ये डायग्राम बनाना सिखाया है और ये हमारी थ्योरी है, जैसे कि हमारा माप कितना आएगा, कैसे हम लंबाई लेंगे, चौड़ाई लेंगे, उस वो हमारा पूरा थ्योरी में आएगा। जैसे सबसे पहले हम थ्योरी के बारे में ही समझेंगे, तो इस साइड में हमारी ये थ्योरी है। जैसे ये मेजरमेंट मैंने लिया है तो ये मेजरमेंट में हमारी पाँच साल की बच्ची के लिए frock बनेगी। जैसे हम frock की पूरी लंबाई लेंगे, कितनी है हमारी frock की लंबाई, तो लंबाई जैसे हमारी चोली और जो हमारा घेर होता है वो डाल के पूरी हमारी टोटल कितनी है 24 इंच, उसमें प्लस वन कर देंगे तो हमारी हो जाएगी 25 इंच। उसके बाद हमारी चोली की पूरी लंबाई, जैसे चोली हमारी ऊपर आएगी और नीचे घेर आएगा, तो चोली की लंबाई हमें कैसे लेनी है, जैसे ये 24 इंच है तो इसका हमें हाफ लेना है, तो हाफ हमारा हो गया 12, उसमें प्लस हमें दो करना है एक्स्ट्रा, जैसे फोल्डिंग या stitching के लिए हमारा जाता है। इक्वल करके ये पूरी चोली की लंबाई हमारी 14 इंच हो गई। उसके बाद हमारा ये शोल्डर आएगा, शोल्डर जैसे हमारा 10 इंच है तो उसका हम हाफ करेंगे 5 इंच, तीरा भी बोलते हैं हमें इसे, शोल्डर भी बोलते हैं। उसके बाद frock के हमारा पीछे का गला आएगा, उसकी हमें ऐसे डेप्थ में लेना है, 2.5 इंच आएगा बैक का हमारा, और आगे का गला हमारा चार इंच बहुत है पाँच साल के बेबी के लिए, तो फ्रंट का हमारा हो जाएगा चार इंच, ऐसे डेप्थ में आएगा हमारा। और ये गला है हमारा, जैसे चौड़ाई कितनी आएगी गले की, तो दो इंच हम रखेंगे, दो इंच बहुत है हमारे पाँच साल के बेबी के लिए। अगर बे बड़ा बनाना है पाँच साल से ऊपर तो थोड़ा हम बढ़ा सकते हैं, सवा दो इंच रख सकते हैं। उसके बाद सीना है, यानी छाती या सीना भी बोलते हैं, तो बीस इंच है तो उसमें हमें प्लस चार करना है तो ट्वेंटी फोर इंच हो जाएगा। जैसे कि बेबी की frock होती है तो थोड़ी लूज ही होती है, तो उनको हमें ज़्यादा टाइट नहीं करना होता, इसलिए हम चार इंच लूजिंग के लिए रखते हैं इसमें। फिर आता है हमारा कमर, तो कमर हम इस जैसे हमारी छाती आई है ट्वेंटी फोर इंच, तो उसमें हम एक इंच कम करके ट्वेंटी थ्री इंच रखेंगे। नेक्स्ट आता है हमारा आर्म होल, तो आर्म होल मैंने रखा है पाँच इंच, साढ़े पाँच भी रख सकते हैं, पाँच भी हम रख सकते हैं। उसके बाद हमारी घेर की चौड़ाई आएगी, चौड़ाई हम रखेंगे 25 इंच, और घेर की लंबाई है हमारी, जैसे ऐसे में लंबाई आएगी तो वो हमारी 12 इंच आएगी। ये हमारी थ्योरी हो गई और ये हमारा मेजरमेंट हो गया frock का। अब हम ये डायग्राम के बारे में समझेंगे। ये मैंने डायग्राम बनाई हुई है, जैसे ये हमारी लंबाई आएगी, ये हमारी चोली की बनाई हुई है मैंने, और ये हमारा घेर की बनेगी। तो सबसे पहले हम चोली को समझते हैं। जैसे ये यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे चोली की लंबाई आएगी, तो जैसे लंबाई हमने 12 इंच रखी थी वहां पे। अब ये हमारा नेक आएगा, तो जैसे ये नेक है यहाँ से मैंने लिया था टू एंड हाफ इंच, ये हमारा बैक का आएगा।
और ये हमारा फ्रंट का आएगा तो ये हमारा चार इंच है। ये इस तरह से हमारी लंबाई आएगी दो पॉइंट पाँच और ये हमारी चार आएगी। और यहाँ से हमने ये चौड़े में लिया है तो ये हमारा गला आएगा यहाँ से दो इंच। तो दो इंच काफ़ी है पाँच साल की बच्ची के लिए। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा तीर आएगा, यानी कि शोल्डर आएगा। तो शोल्डर हमने दस रखा था, अब ये हमारा डबल फोल्ड हो गया तो यहाँ पे हमारा हाफ़ आएगा तो हाफ़ हमारा फाइव इंच है। ये पॉइंट यहाँ से यहाँ तक हमारा आर्म होल है। यहाँ से हम हाफ़ लेंगे इसका और इसका तो ये यहाँ से ये जो हमारा यहाँ से हमने ऐसे लिया है, ये हमारा इस तरह से आएगा निशान। ये हम एक इंच रखेंगे और यहाँ से ऐसे राउंड में शेप देंगे तो ये हमारा आर्म होल की शेप आ जाएगी। तो ये हमें रखना है पाँच पॉइंट पाँच इंच, साढ़े पाँच इंच। उसके बाद हमारी ये आ गई चेस्ट की लाइन। तो चेस्ट हमने जैसे ट्वेंटी फोर रखी है तो जैसे हमारी ट्वेंटी थी तो ट्वेंटी में हमने प्लस लूजिंग के लिए चार रखा था तो इक्वल करके हमारा ये ट्वेंटी फोर आया था। तो ये हमारी ऐसे ट्वेंटी फोर है, लेकिन चौथा हिस्सा हमारा जैसे निकालना है तो ट्वेंटी फोर का ये चौथा हिस्सा डिवाइड करेंगे हम चार से तो इक्वल करके हमारा सिक्स आएगा। तो ये चौथा हिस्सा है हमारा इस तरह से, ये हमारा सिक्स आएगा। ये हमारी जैसे चेस्ट की लाइन आएगी फिटिंग की तो यहाँ पे हमारी ये कमर आएगी। तो कमर इसमें से हम एक इंच लेस करेंगे यहाँ पे तो ये हमारी कमर का ऐसे आ जाएगी शेप। तो ये मैंने चोली का ड्राफ्ट बनाया हुआ है, ऐसे ही हम कपड़े पे बनाएँगे। अब ये आता है हमारी frock का घेर का एरिया। जैसे लंबाई हम रखेंगे यहाँ से यहाँ तक, ये हमारी लंबाई आएगी तो ये हमारी जितनी भी है वो रखेंगे, जैसे ट्वेल्व इंच थी तो वो हम रखेंगे। ये हमारी चौड़ाई आएगी घेर की, यहाँ से यहाँ तक ये चौड़ाई है हमारी, पच्चीस इंच रखी थी हमने। ये हमारे प्लीट्स आएँगे यहाँ पर इस एरिया में, ये हमारे इतने प्लीट्स आएँगे जैसे जितना हमारा ये कमर है चोली का, इतने प्लीट हम डालेंगे। तो बाद में हम जैसे कपड़े पे Cutting करेंगे तो प्रॉपर समझ में आएगा हमें जब stitching भी करेंगे। तो इस तरह से ये हमारी डायग्राम बन गई और ये हमारी थ्योरी हो गई। तो इसे आप लिखना चाहें तो अपनी नोटबुक पे लिख सकते हैं। अब हम पूरा ये डायग्राम है जो कपड़े पे काट के समझेंगे। तो एक मीटर कपड़ा है, इसको मैंने इस तरह से रख लिया है। ये कन्नी वाली साइड है, सीधी साइड हमारी इस साइड आएगी। जैसे हम सबसे पहले चोली काटेंगे तो ये चोली का डायग्राम है, जैसे इसको हम बनाएँगे। तो यहाँ से ये लंबाई ली है मैंने, तो लंबाई हमारी कितनी है, जैसे बारह इंच ली थी, उसमें हमने दो इंच प्लस किया था तो चौदह इंच हमारी लंबाई आएगी। तो ये कन्नी वाली साइड है, यहाँ से हम चौदह इंच लंबाई लेंगे। इसके बाद हमारे यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई आएगी। जैसे चौड़ाई हम कैसे लेंगे, जैसे यहाँ से हमारी चेस्ट है ट्वेंटी इंच, उसमें मैंने प्लस किया था फोर, तो ट्वेंटी फोर इंच आ गया। तो यहाँ से हमारा ट्वेंटी फोर को डिवाइड किया फोर से, तो ये चेस्ट आएगी इतनी। तो ये ही हमारी सिक्स इंच आएगी चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक।
जैसे यहाँ से मैंने लंबाई ली थी, यहाँ से हम चौड़ाई लेंगे तो चौड़ाई हमारी जैसे सिक्स इंच है तो एक इंच हम उसमें एक्स्ट्रा लेंगे, जो हमारा सिलाई के बाद में मार्जिन आएगा। इस तरह से ये लग गया है हमारा। अब ये तो हमारा फोर्थ पार्ट का है तो इसे डबल करना है तो हमारा ये चौदह इंच आएगा यहाँ तक। ये हमारा एक फ्रंट का बनेगा, बैक का हम बाद में बनाएँगे। ये हमारा इतना ब्लॉक बन गया है, इसे हम कट कर लेंगे। ये हमारा एक पार्ट है, ये हमारा फ्रंट पीस बनेगा। अब इस पीस को हम फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारी उल्टी साइड इधर आएगी, सीधी इधर आएगी, तो उल्टी साइड में हमारा ड्राफ्ट बनेगा। ये मैंने यहाँ से फ्रंट का पीस काटा है, बैक का भी हम साथ में ही काटेंगे। तो बैक का इस तरह से काटेंगे, ये देखिए जैसे बैक में हमारी जिप लगाते हैं, जब हम बटन लगाएँगे तो उसके लिए भी हमें कपड़ा चाहिए, तो उसके लिए हम एक्स्ट्रा रखेंगे। ये हमारा फ्रंट है तो फ्रंट से हम एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे यहाँ पर। जैसे ये हमारा फ्रंट है तो फ्रंट हमारा यहाँ तक है, तो इसके अलावा हमें एक इंच रखना है, जो हमारा जैसे हमारी जिप आएगी जब बटन आएँगे उसके लिए होगा। तो इसके बराबर हम कट कर लेंगे ये दोनों, इस तरह से कट करके बराबर कपड़े को अलग कर लेंगे। फ्रंट है और ये हमारा बैक है, बैक का हमारा बड़ा है। अब जैसे ये बैक का हमारा जितना एक्स्ट्रा है उसे हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से, ऐसे हमारा फोल्ड हो गया। अब ये क्या हमारा बैक साइड है ओपन रहेगा, इसलिए मैंने ऐसे रखा है। तो ये हमारे दोनों पीस ओपन हो जाएँगे। तो ये हमारा यहाँ पे ये फ्रंट का है, यहाँ पे हमारा ये फोल्डेड पार्ट है, ये हमारा यहाँ पे आएगा इसके ऊपर। तो ये फ्रंट का हमारा ये जुड़ा हुआ रहेगा, ये हमारा ओपन रहेगा। इस तरह से कपड़े को अरेंज करना है। ये बैक का हमारा फोल्डेड है, इसे भी हम कट कर लेंगे यहाँ से कट करके। अब ये हमारे चार पीस हो गए हैं, ये चार फोल्ड हैं, दो हमारे ये हैं। तो इस तरह से इसे बोलेंगे हम चार फोल्ड। तो इस तरह से frock का हमारा ये कपड़ा सेट हो गया डायग्राम के लिए। अब डायग्राम हमारे इस तरफ बनेगी, जैसे ये फोल्ड किया है, ये हमारा नेक आएगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ से हमारी ये लंबाई आ गई, जैसे हमने ड्राफ्ट बनाया था जिस तरह से हमने नोटबुक पे, वैसे हमारा ये फोल्डेड पार्ट है, ये हमारी लंबाई आ गई फोर्टीन इंच, और यहाँ से चौड़े में हमारा कपड़ा सिक्स इंच है और एक इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। अब यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान लगाएँगे, तो शोल्डर हमारा पाँच पे है, जैसे हमने दस लिया था तो उसका हमारा दूसरा ये पाँच हो जाएगा।
जैसे यहाँ से यहाँ तक हमारा शोल्डर है तो पाँच इंच है। जब हम डबल करेंगे ऐसे इसको खोलेंगे तो दस हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये पाँच आएगा, तो पाँच इंच मैंने रखा। इसके बाद हम यहाँ से आर्म होल के लिए चार इंच लेंगे। जब हम ऐसे टर्न करेंगे तो ये अपने ही हमारा पाँच इंच आया जाएगा। अब यहाँ से जैसे हमारा नेक आएगा तो यहाँ से हमारा दो इंच आएगा। इस तरह से दो इंच पे निशान लगाएंगे। ये हमारा फ्रंट नेक की डेप्थ आएगी, तो चार इंच हमने ली है। अब इसका हम इस तरह से एक ब्लॉक बना लेंगे बॉक्स जैसा। उसके बाद यहाँ से हम पौना इंच तक ऐसे निशान लगाएंगे और यहाँ से हमें इस तरह से शेप देनी है राउंड में। तो ये हमारा नेक का राउंड बन गया। और ये हमारा आर्म होल है, यहाँ से भी हम पौना इंच तक ऐसे निशान लगाएंगे। और ये हमारा आर्म होल की जितना भी है हमारा यहाँ तक उसका हम हाफ करेंगे और यहाँ से हमारी ये इस तरह से गुलाई आ जाएगी। यहाँ से हम आधा इंच इस तरह डाउन लेंगे तो ये हमारा शोल्डर का ऐसे आ जाएगा। जैसे चेस्ट हमारी 24 है तो 24 को हम 4 से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा 6 आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा 6 इंच पे निशान आएगा। इसके बाद यहाँ से कमर है, यहाँ से हम एक इंच इस तरह से लेंगे डाउन में और ये हमारा ये निशान और ये निशान ऐसे मिल जाएंगे। ये हमारी frock की ड्राफ्टिंग होगी। अब इस तरह से ही हम कट कर लेंगे। जैसे ये है हमारी ये साइड, यहाँ से ये पॉइंट है, इसे भी कट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसे हमें निकाल लेना है यहाँ पर, तब हमें Cutting करनी है। जैसे ये नेक है, इसे हमें अलग से काट काटना है। ऐसे कट गया, ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया रेडी। ये हमारा फ्रंट पीस कट गया है। अब ये हमारा बैक है, इसको हम कट करेंगे। जैसे ये फ्रंट पीस है, इसे हम इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे। जैसे ये पॉइंट तो हमारा इतना ही रहेगा यहाँ से यहाँ तक। अब ये नेक हमारा 2.5 आएगा बैक का, तो यहाँ से हमें इस तरह से ये राउंड इस तरह शेप देनी है। ये शेप लग गई है, इसी तरह से कट कर लेंगे। अब ये फ्रंट और ये हमारा बैक कट गया है। जैसे ये देखिए हमारा फ्रंट इस तरह से ऐसे आएगा। जैसे ये बैक पीस है हमारा, तो ये शोल्डर से शोल्डर हमारे इस तरह से मिलेंगे और ये हमारा एक्स्ट्रा है, ये यहाँ पे हमारी इस तरह से silai आएगी। यहाँ पे हमारी जिप जब बटन लगेंगे, इसलिए हमने एक्स्ट्रा रखा है। ये दूसरा पीस है, तो जब हम बटन लगाएंगे तभी भी हमारा एक दूसरे के ऊपर ऐसे आता है, तो ये हमें एक्स्ट्रा रखना पड़ता है। ये हमारी चोली की Cutting हो गई। अब हम घेर काटेंगे।
जैसे ये बाकी का कपड़ा हमारा बचा है तो ये हमारा 25 इंच है। घेर हम चौड़े में जैसे 25 इंच लिया था और यहाँ से हम 12 इंच लेंगे और एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे तो हमारा 13 इंच हो जाएगा। एक इंच हमारा सिलाई या फोल्डिंग के लिए जाएगा। ये मैंने ऐसे निशान लगा दिया। अब इस, ये सिंगल है, इसे हमें डबल करना है। ये कपड़े को मैंने डबल कर दिया है। अब देखिए ये हमारा यहाँ से 14 इंच है और इधर से हमारा ये 25 इंच है। यहाँ से हम कट कर लेते हैं। ये कपड़ा यहाँ से कट कर लिया है, यहाँ से भी हमारा फोल्ड है तो यहाँ से भी कट कर लेते हैं। ये हमारा घेर के लिए भी कपड़ा कट हो गया frock के लिए। ये घेर का कपड़ा और ये हमारी चोली कट गई है। अब ये कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा बचा है एक मीटर में से। यहाँ से हम जैसे पाइपिंग वगैरह लगेगी हमारी नेक पे तो वो हमारा लग जाएगा। तो देखिए हमारा एक मीटर में ये frock आसानी से बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने frock का ये डायग्राम सीखा, थ्योरी सीखी और frock को कपड़े पे Cutting करना सीखा। अगले वीडियो में हम कप, ये frock की stitching करना सीखेंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन है या आपकी कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।